दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका patwagardening में। आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे और विंटर गार्डनिंग का मज़ा ले रहे होंगे।
दोस्तों गुलदाउदी के फ्लावर की अब एंडिंग चल रही है, ये कुछ दिन और रहेंगे, बस 15-20 दिन के मेहमान हैं ये। और इसके अलावा मेरे पास में जो बड़े साइज़ के, बिग साइज़ के गुलदाउदी है, ये तो काफ़ी चलेंगे अभी। ये अभी मैंने लगाया हूँ, ये नर्सरी से ला कर के लगाया हूँ मैं, तो ये अभी लगाया हूँ। देखिए कितने अच्छे अच्छे प्लांट हैं।
और ये देखिए ये कितने अच्छे, ये भी पीला और ये देखिए पचरंग में ये कितना सुंदर दिख रहा है और काफ़ी बड़ा साइज़ है इसका भी। इसका साइज़ लगभग 4 से 5 इंच के लगभग है। और ये देखिए पिंक कलर में कितना सुंदर है ये भी। गुच्छों में देखिए गुच्छा बना जाता है, इसके अपने आप में वजन संभाल नहीं पाते हैं ये, इसलिए मैंने सपोर्ट दिया है इसको। और ये देखिए ये क्रीम कलर का बहुत ही सुंदर दिखता है और ये जब गुच्छों में रहते हैं तो बहुत ही अच्छे दिखते हैं। और ये अभी 1.5-2 महीने तक के, 2.5-3 महीने तक भी चल सकते हैं ये। इन पौधों के लिए 6 घंटे की धूप कंपलसरी होती है।
मेरे पिटोनिया के प्लांट हैं, ये देखिए, ये भी चलेंगे अभी, ये तो मार्च अप्रैल तक चलेंगे और बारिश के पहले तक के चल सकते हैं। अगर आप इनकी अच्छे से केयर करेंगे तो ये बारिश के पहले तक भी चल पाएंगे। और दोस्तों इसके साथ ही एक और प्लांट है, जैसे ये है kalanchoe. ये kalanchoe के प्लांट, ये भी इसमें एक बार फ्लावर आने पर ये भी 2 महीने रहते हैं। अगर इसकी केयर अच्छे से की जाए तो 2 महीने तक ये फ्लावर बने रहते हैं अपने जगह पर। देखिए मेरे पास में ये ऑरेंज है और ये येलो, देखिए येलो के भी मेरे पास में काफ़ी प्लांट हैं। ये देखिए अच्छे से फ्लावरिंग हो चुकी है इनकी। देखिए कुछ में रह गई है, कुछ में बर्ड्स आ गई हैं और ये फ्लावरिंग हो जाएगी 15 दिन में, सभी फ्लावर पूरा भर जाएंगे ये गमले। और इधर भी ये देखिए ऑरेंज भी है मेरे पास, ऑरेंज है और ये रेड भी है। और ये देखिए रेड ये वाला जो है लगभग पूरी तरह से भर गया है और ये तो बहुत ही अच्छा दिखता है और बहुत सुंदर लगते हैं इसके फ्लावर। और ये 2 महीने तो आराम से रहता है। इधर ये रेड वाले में देखिए कुछ में बर्ड्स आ रही हैं, देसी वाले हैं ये, लेकिन बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं। जब पूरे फूल आ जाते हैं इसमें तो बहुत ही सुंदर दिखते हैं। ये देखिए सारे प्लांट मेरे कटिंग से लगाए हुए हैं। मैं पहले एक ही प्लांट लाया था और एक से मैंने ढेर सारे प्लांट बना लिए हैं और अभी मैं इनके और सारे प्लांट बना सकता हूँ, लेकिन अभी नहीं बनाऊँगा, ये मैं लगाऊँगा अभी इसके जो सीज़न समाप्त होगा उसके बाद इनकी फिर से कटिंग लगाऊँगा।
और कुछ प्लांट्स मैंने जो कटिंग से ग्रो किए थे, ये देखिए मेरे पास में ये पॉली बैग में जो रखे हुए हैं, ये मैं ख़रीद कर नहीं लाया हूँ, मैं खुद ग्रो किया हूँ इसको। और ये मेरे पास एक प्लांट मैं ख़रीद के लाया था, ये इसका कलर जो है ये देखिए, ये कलर है, ये जामुनी कलर है, ये देखिए इस टाइप का कलर है। और ये प्लांट ख़राब हो गया था, बिल्कुल नीचे से गलने लगा था, तो मैं इसकी कटिंग लगा दिया था। बहुत सारे, बहुत बारीक बारीक कटिंग लगाया था मैं इसकी, तो मैं सोचा बच जाए तो बच जाए, इसलिए मैं इसको लगा दिया था। और ये काफ़ी सारे प्लांट हो गए हैं, ये करीब करीब 8-9 प्लांट है ये एक ही पौधे के, और ये इनमें भी फ्लावरिंग आने वाली है। दोस्तों इसे ज़्यादा बड़े गमले की आवश्यकता नहीं होती है, इससे प्लांट को बिल्कुल सैंडी सॉइल में लगाया जाता है और फर्टिलाइज़र भी बहुत अधिक नहीं लगता है। ये नॉर्मल आप किचन वेस्ट या कंपोस्ट जो भी आपके पास में है, गोबर की खाद हो, वर्मी कंपोस्ट हो, कोई भी आप ले सकते हैं। और इसमें अगर आप डालते हैं सीवीड और बोन मिल तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ होगी और फ्लावर भी बहुत अच्छे आएंगे। इस तरह से मैं इन प्लांट्स को रिपोर्ट कर रहा हूँ और ये बस अब इनका सीज़न चालू हो गया है और अब मेरे गार्डन में इनकी सुंदरता दिखाई देगी आपको।
दोस्तों बहुत ज़्यादा केयर नहीं करनी होती है इनकी, बस पानी का ध्यान रखना होता है। एक बार आपने रिपोर्ट कर दिया, उसके बाद में इसमें कंपोस्ट भी बहुत कम देना होता है और पानी आप देख करके दें। अगर मिट्टी गीली है तो पानी ना दें, थोड़ा सा देख लें मिट्टी सूख जाए, ऊपर की मिट्टी सूखी रहे तब इसमें पानी दें। और इसके ऊपर पत्तियों में पानी नहीं डालना चाहिए, क्योंकि इसकी जो पत्तियां हैं जैसे फूल जैसी दिखती हैं और उसमें पानी भर जाता है, उसके भरने से इसमें जो एफिड्स का अटैक हो जाता है, तो इसलिए आप इसके ऊपर से स्प्रे ना करें। हाँ, लेकिन अगर किसी एफिड्स का अटैक हो गया है तो फिर आप इसमें कोई भी फंगिसाइड या नीम ऑयल या फिर और भी जो भी आपके पास में हो एफिड्स के लिए दवाइयाँ, वो आप ले सकते हैं। अगर आप इसमें शुरू से फंगिसाइड या फिर नीम ऑयल का स्प्रे करते रहेंगे तो एफिड्स लगेंगे ही नहीं। और इसका अगर फ्लावर आ गए हैं तो फिर कोई भी किसी प्रकार का स्प्रे ना करें। उसमें क्या होता है कि फ्लावर में छींटे छींटे आ जाते हैं और फिर उसकी सुंदरता नष्ट हो जाती है। इसलिए ज़्यादा स्प्रे इसमें पहले ही करें, फ्लावर आने के पहले, उसके बाद ना करें। वैसे तो इनकी पत्तियां ही बहुत खूबसूरत दिखाई देती हैं, अगर फ्लावर नहीं भी आ रहे हैं तो इनकी पत्तियां जो है ऐसी फ्लावर जैसे ही दिखती हैं, लेकिन फ्लावर आने पर और इनकी सुंदरता बढ़ जाती है। तो इसे आप ज़्यादा केयर भी नहीं लगती है, आप कभी भी लगा सकते हैं और कोई भी सीज़न में लगा सकते हैं।
और ये हाइब्रिड वाले तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखते हैं और ये 12 महीने फ्लावरिंग करते रहते हैं। और ये पौधा आपके गार्डन में एक बार आ गया तो फिर ये कभी जाएगा नहीं, बस थोड़ी केयर करते रहें आप इसकी। और एक प्लांट से आप अनेकों प्लांट बना सकते हैं, आप जितना चाहें उतना बना सकते हैं। और दोस्तों फ्लावर आने के बाद इसे आप सेमी शेड एरिया में रख सकते हैं, तो इसके फ्लावर ज़्यादा दिन तक के कलर अच्छे दिखेंगे इसके, और नहीं तो धूप में इसके कलर जो है फीके पड़ जाते हैं। तो ध्यान रखें, अगर इसको आप सेमी शेड एरिया में रख सकते हैं तो बहुत ही अच्छा होगा। दोस्तों kalanchoe आप ज़रूर लगाएं, अनेकों कलर के मिलने लगे हैं आजकल मार्केट में। और इसी तरह से मेरे वीडियो देखते रहें और नई नई जानकारी के साथ मैं वीडियो लेकर के आता रहता हूं। और वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।
स्वस्थ रहें, मस्त रहें और गार्डनिंग करते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।